एवरीबॉडी, मैं सभी का स्वागत करता हूं physics gyan mukesh nayak चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं जो मॉडर्न फिजिक्स में से सोर्स ऑफ क्वेश्चंस कहां से आने के चांसेस है। अब बोलेंगे सर आपको कैसे पता कि दो दिन चार शिफ्ट हो गई है, एक तारीख को दो शिफ्ट मॉर्निंग और आफ्टरनून शिफ्ट, और दो तारीख को मतलब कल दो शिफ्ट, चार शिफ्ट से हम लोगों को एक एनालिसिस करते हुए कहां से सवाल आने के चांसेस होते हैं, क्या-क्या सवाल एग्जाम में आ रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे के कांटेक्ट में हम लोग आ रहे हैं और बहुत सारे बच्चे को कांटेक्ट करके पूछ रहा भी है। तो चलो आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं मॉडर्न फिजिक्स में कहां से क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं। देखो इलेक्ट्रॉन फोटॉन्स में सबसे पहले फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे एक सवाल आ सकता है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में जैसे कि एक फोटॉन्स आ गया तो कितने इलेक्ट्रॉन्स को इमिट कर सकता है, उसके लिए वर्क फंक्शन पता होना चाहिए। वर्क फंक्शन पता है ना आप लोगों को। उसके बाद में आप लोगों को काइनेटिक एनर्जी कितनी इमिट होगी, यह सभी सवाल आपको आना चाहिए। और इसके ग्राफ, ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंस है, ठीक है। उसके बाद में लेस देन थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी रहा तो इमिशंस ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स होता नहीं है, इस चीजों पे आपको कॉन्सेंट्रेट करना है, ठीक है। उसके बाद में आपकी अगर अलग अलग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी रहा तो स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है ये पता होना चाहिए। तो ये चीजों को आपको फोटो इलेक्ट्रिक, इसका ऊपर एक सवाल पहले दिन मतलब एक अक्टूबर को सवाल आया था, ठीक है, वन अक्टूबर। दो अक्टूबर में सवाल था भैया फोटोसेल, इसके एप्लीकेशन बर्गर अलार्म पता है ना आप लोगों को, इसके ऊपर आप लोगों को भैया दो अक्टूबर में सवाल आ चुका है। इसके अलावा और क्या सवाल आ सकता है, E is equal to H nu, E is equal to M C square, ये करते हुए E is equal to H by lambda, जो भी सवाल से ये फार्मूले, इस फार्मूले को अच्छी तरह से करना है आप लोगों को। तो इसके ऊपर सवाल आने के चांसेस, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, उसके ग्राफ, आइंस्टाइन का इक्वेशन एक आ सकता है आपको कि यहां पे आइंस्टाइन का equation kinetic energy H nu minus nu naught. अब यहां पे काइनेटिक एनर्जी का और एक formula nu is equal to C by lambda होता है, पता है ना आपको, तो H C one by lambda minus one by lambda naught. तो ये आप लोगों को न्यू माइनस न्यू लैम्बडा है ना, ये जो सवाल है भैया, इस सवाल को अच्छी तरह से करना है आप लोगों को, ताकि किसी को दिक्कत ना जाए और किसी को इसके नंबर्स नहीं जाना चाहिए, यही मेरी ख्वाहिश है। स्टॉपिंग पोटेंशियल का फार्मूला भी बनता है काइनेटिक एनर्जी ऑफ मैक्स, by E, या आप लोग इसका फार्मूला लिख सकते हैं half M V square by E. तो देखो बात समझ में आ रही, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है समझ में आना चाहिए। फोटोसेल, इसके एप्लीकेशन, आपको फोटॉन्स के बारे में, दे आर इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल है, मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किए तो they are electrical neutral. Rest mass of the photon zero होता है, मतलब छोटी छोटी चीजें आप लोग कलेक्ट करो ताकि उससे आपके नंबर ना जाए। अगर इन चीजों को, इतनी ही चीजों का अच्छी तरह से फोकस किया ना तो श्योर आपकी इसमें नियर अबाउटली बता रहा हूं एक या दो क्वेश्चंस आने के चांसेस है। इसमें तीन क्वेश्चंस, इसमें भी तीन क्वेश्चंस आने के और इसमें एक क्वेश्चन, लगभग नौ दस क्वेश्चंस आने के चांसेस है। आठ या दस क्वेश्चन के बीच में सवाल आने के चांसेस इसमें। तो ये चैप्टर होगा इलेक्ट्रॉन एंड फोटॉन। क्या करना है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तो पता होना चाहिए, लेस देन थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी रहा तो यहां पे जो इलेक्ट्रॉन है इमिट होते नहीं है, लेस देन या इक्वल टू और ग्रेटर देन थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे फ्री होते हैं, उसको वर्क फंक्शन कहते हैं। Remaining energy is equal to the kinetic energy में कन्वर्ट होती है, इसको कहते हैं half M V square max. बात समझ में आ रही है। इसी से आइंस्टाइन का इक्वेशन पता होना चाहिए, जो इक्वेशन लिखा है मैंने, स्टॉपिंग पोटेंशियल का इक्वेशन पता होना चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट चैप्टर है atoms, molecule and nuclei. Source of questions कहां से बनते हैं सर? नंबर एक, सबसे पहले इसमें आप लोगों को वन बाय लैम्डा, ये जो formula one by lambda is equal to यहां पे R one by N F, ये इनर ऑर्बिट है, एफ मतलब फाइनल नहीं, ये आउटर ऑर्बिट है। इस पे सवाल आ चुका है। इंफ्रारेड मेरे ख्याल से एन नंबर्स ऑफ ऑर्बिट जो दिया था वो था आपका थ्री। तो इंफ्रारेड पता है ना, विजिबल कब होता है, अल्ट्रावायलेट रेज कब इमिट होता है, ये पता होना चाहिए। उसके बावजूद भैया आप लोगों को बोर्स के ऊपर भी सवाल आ चुका है, बोर्स, ठीक है। फर्स्ट पॉसिबिलिटी है M V square by R, यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग one by four pi epsilon naught E square by R square, समझे? आप लोग नोट डाउन करते रहना क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज है भैया ये पूरी, तो इसको नोट डाउन करना। फर्स्ट पॉसिबिलिटी है। सेकंड क्या है ये, M V R is equal to N H upon twice pi, N is the principal quantum number. Third है ई इज इक्वल टू, आप लोग से लिख सकते हैं यहाँ पे H nu is equal to F minus E I, ठीक है। तो ये पॉस्टुलेट एरिया आना चाहिए। उसके बाद में रेडियस ऑफ बोर्स ऑर्बिट, यहाँ पे एन एच नहीं epsilon naught S square N square divide by pi M E square. तो radius of Bohr orbit directly proportional square of principal quantum number. Frequency का रिलेशन है वेलोसिटी का, सॉरी, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल, इससे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन आना चाहिए, ओमेगा आना चाहिए, पीरियड आना चाहिए, इससे आप लोग निकाल सकते हो, ठीक है। ये होगा। उसके बाद में आप लोगों को टोटल एनर्जी कितनी होती है, देखो source of error, total energy के ऊपर देखो इसमें ज्यादा करते हुए न्यूमेरिकल आते हैं, मतलब आपको किसी की वैल्यू दी जाएगी और इस वैल्यू से आप लोगों को वैल्यूज कैलकुलेट करनी है।
ठीक है। तो टोटल एनर्जी कितनी होती है, क्या होती है, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, नहीं तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, ये पता ही नहीं होता कि टोटल एनर्जी क्या है क्या नहीं, ठीक है। तो टोटल एनर्जी है मेरे ख्याल से M E raise to four eight epsilon, है ना, M E raise to four eight epsilon square H square N square. बाकी वैल्यू कांस्टेंट है तो इसलिए E N is equal to E one by N square. और ई की वैल्यू कितनी है फर्स्ट ऑर्बिट में minus thirteen point six electron volt, तो ये आना चाहिए। एनर्जी पूछेंगे कोई भी ऑर्बिट में, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर देंगे और आपको वैल्यूज आना चाहिए, ठीक है। अभी एक तो फार्मूला दे चुका हूं मैं आप लोगों को, इसलिए दोबारा फार्मूला देने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में डी ब्रॉगलीज वेवलेंथ के ऊपर सवाल था, एच बाई एम वी या एच बाई पी, इसके ऊपर सवाल आ चुका भैया, डी ब्रॉगली, इसको याद करें अच्छी तरह से, इस फार्मूले पे आपको सवाल आने के चांसेस है, ठीक है। या लैम्बडा इज इक्वल टू और लिख सकता हूं मैं यहां पे आपकी वैल्यू जो दी वाली है H root of twice M E V, electron volt है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट है ये। और इसी से हम लोगों ने लिखा था 12.27 रूट ऑफ we या एंगस्ट्रॉम यूनिट में। एंगस्ट्रॉम यूनिट में आपको याद करना पड़ेंगे ये फार्मूले। मास डिफेक्ट का एक फार्मूला लिखना है, मास डिफेक्ट, मास डिफेक्ट समझते हो ना। और फ्यूजन, फ्यूजन के ऊपर भी सवाल आने के चांसेस है, लेकिन इसके ऊपर सवाल आ चुके हैं, ये बता रहा हूं मैं, ठीक है ना। तो मास डिफेक्ट जो है Z M P A minus Z M N, और यहाँ पे ठीक है यही है ना फार्मूला आपका, तो ये भी फार्मूला आप लोगों को आना चाहिए मास डिफेक्ट के लिए, ठीक है। उसके बाद में बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, ये थोड़ा करके बैठना है आपको एटम्स, मॉलिक्यूल एंड न्यूक्लियाई में। रिडक्ट, हाँ हाफ लाइफ पीरियड आया था भैया, हाफ लाइफ पीरियड, इसके ऊपर भी सवाल आया था, आपको करना हाफ लाइफ पीरियड भी करना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चे भूल जाते हैं, हाफ लाइफ पीरियड जो है वो आना चाहिए। हाफ लाइफ पीरियड के लिए T half zero point zero, zero point zero nine three जो भी होगा देख लेना, ठीक है ना। ये हाफ लाइफ पीरियड भी आना चाहिए आपको, ये वैल्यू भी आना चाहिए, ठीक है। हाफ लाइफ पीरियड के ऊपर भी सवाल आते रहते हैं, ठीक है। उसके बाद में आप लोगों को डिसइंटीग्रेशन लॉ पता है ना, डिसइंटीग्रेशन लॉ, ये सवाल अच्छे तरह से करना है, क्योंकि इसमें भैया दो तीन सवाल तो श्योर। देखो कोई भी क्वेश्चन पेपर चार शिफ्ट में से हमने एनालिसिस किया, बच्चे ने जो बताया सर दो तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आते हैं। Then next क्या, सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर में एन और पी टाइप पे सवाल आया था, I think N type और पी टाइप दोनों में से कोई तो सवाल आया था। अब पक्का बच्चे बोल रहे नहीं लेकिन उनको याद है। उसके बाद में एलईडी पे सवाल आया था, एलईडी लाइट इमिटिंग डायोड है ना, लाइट इमिटिंग डायोड। उसके बाद में बच्चों लॉजिक गेट के ऊपर सवाल आया था। लॉजिक गेट का सवाल आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगी। लॉजिक गेट में आप लोगों को गेट पता होना चाहिए, उसके ट्रुथ टेबल देते हैं या लॉजिक दे सकते हैं, है ना। Any input is high output is high, और गेट का लॉजिक है। Any input is low output is low.
और गेट का, और गेट का है भैया ये लॉजिक। ये भी ट्रुथ टेबल आ सकता है, डायग्राम आ सकती है, कोई भी सवाल आ सकता है, इसकी कोई भरोसा नहीं है, लेकिन आएगा एन टाइप पी टाइप। हाँ, और एक रेक्टिफायर पे सवाल आ चुका है। रेक्टिफायर आज के फोर्थ शिफ्ट में, मतलब फोर्थ बोले तो आज के सेकंड शिफ्ट में, मतलब कल के, है ना, ये भी रेक्टिफायर का हाफ वेव फुल वेव रेक्टिफायर पे सवाल आ चुका है। अच्छी बात है। और क्या आ सकता है सर, देखो और मैं बताऊंगा आपको क्या क्या। ट्रांजिस्टर के ऊपर, किसके ऊपर, ट्रांजिस्टर के ऊपर सवाल आ सकता है। ओके, उसके बाद में सवाल आने के चांसेस है जीनर डायोड पे। जीनर डायोड, फिर जीनर डायोड कैसे भी हो सकता है भैया, जीनर डायोड के ऊपर फिर वो as a voltage regulator use करते हैं, ये करते ही आपको आना चाहिए। इसके ऊपर एक सवाल, ये Source Of क्वेश्चन है भैया, इससे सवाल आने के बहुत सारे चांसेस है। लॉजिक गेट हो गया, एन टाइप पी टाइप हो गया, फॉरवर्ड रिवर्स बायस को भी करो। ट्रांजिस्टर में सवाल आ सकता है, ट्रांजिस्टर का एक सवाल आने के चांसेस है। फोटो डायोड पढ़ लेना, एक सोलर सेल पढ़ लेना, ठीक है ना। फोटो डायोड के ऊपर भी ये रिवर्स बायस में होता है, है ना, ये होना चाहिए फोटो डायोड, और एक सोलार सेल के ऊपर सवाल आ सकता है, ठीक है ना। इसके सिंबल के ऊपर भी सवाल आता है, मतलब देते हैं सिंबल ऐसे, मैंने देखा है बहुत बार। देखो बाहर जा रहा है तो एलईडी लाइट इमिटिंग कर रहा है, और यही डायोड है, यही डायोड है, लेकिन लाइट अंदर आ रही है, तब क्या होता है पता है आपको, फोटो डायोड्स होता है। ये फर्क है, मतलब ये सिंबल भी सवाल आते रहे। जीनर का सिंबल कैसे होता है तो ये भी पता होना चाहिए, जेड जैसे लगता है यहाँ पे, जेड जैसे, देखो ऐसे जेड, ठीक है। तो ये सवाल यहाँ पे Source Of एरर है इस क्वेश्चंस का। कम्युनिकेशन में अभी तक कोई स्टूडेंट ने मुझे बताया नहीं, क्यों नहीं बताया पता नहीं है, लेकिन एक तो सवाल बनता है, शायद बच्चों को समझ में नहीं आता होगा तो I don't know, लेकिन एक सवाल तो आता है। मतलब मुझे ये बताना है आप लोगों को, ये जो है जो लिख के दे रहा हूं, ये यहां से आपको प्रिपरेशंस करनी है। उसके बाद में आपको कम्युनिकेशन में, कम्युनिकेशन में ब्लॉक डायग्राम के ऊपर सवाल आने के चांसेस है, और छोटे-छोटे जो कॉन्सेप्ट है कौन-कौन से आपको पता है, रिपीटर, ट्रांसमीटर, ट्रांसड्यूसर्स, है ना, ये जो है आपको यहां से जो छोटे-छोटे टर्म्स है उस टर्म को अच्छी तरह से पढ़ लेना है, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं अक्सर यही गलती करते हैं, इस टर्म को पढ़ते नहीं है। ट्रांसड्यूसर है, कैरियर वेव्स किसको बोलते हैं, ये छोटे-छोटे जो डिफाइंस है, एटेन्यूएशंस किसको कहते हैं, एम्पलीफिकेशन किसको कहते हैं, रिपीटर किसको कहते हैं, चैनल किसको कहते हैं, इस टर्म को अच्छी तरह से पढ़ लेना है। उसके बाद में बैंडविड्थ के ऊपर सवाल आ सकता है। बैंडविड्थ जैसे कि पिच की बैंडविड्थ कितनी होती है, मोदी जी बोलते हैं ना मन की बात, उसकी होती है 2800, और इस पे फ्रीक्वेंसी पे आने के चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि इसकी लोएस्ट फ्रीक्वेंसी होती है, पता है ना आप लोगों को, इतनी होती है, और हाईएस्ट जो होती है I think इतनी होती है, तो दोनों का सब्ट्रैक्शन करके हम लोगों को ये वैल्यू मिल जाती है। तो बैंडविड्थ के ऊपर भी सवाल आ सकता है। उसके बाद में आप लोगों को एएम एफएम के ऊपर सवाल आने के चांसेस है। और यहाँ पे और एक आप लोगों को उसके एप्लीकेशन के ऊपर सवाल आने के चांसेस है। और भी स्पेस कम्युनिकेशन, इसकी फ्रीक्वेंसी पूछ सकते हैं, कितने फ्रीक्वेंसी से डेटा मतलब आयनोस्फीयर में जाके वापस आना। तो आई थिंक मेरे पास 3 मेगा हर्ट्ज टू 30 मेगा हर्ट्ज, इससे कम ज्यादा ज्यादा रहा तो ये फाड़ के चले जाता है, कम रहा तो ये ऑब्जर्व करता है आयनोस्फीयर, पता है ना उसकी फ्रीक्वेंसी। और यहाँ पे एटमॉस्फेयर में आयनोस्फीयर, मेसोस्फीयर है ना, ये सभी ट्रोपोस्फीयर, ये सभी चीजें पूछते हैं। उसकी हाइट कहां से कहां पूछते हैं, पहली हाइट 12, बाद में 50, बाद में 80, पता है ना किलोमीटर, बाद में 400 किलोमीटर तक। ये भी सवाल आ चुका है, तो इसको भी आपको यहां से सोर्स ऑफ क्वेश्चन है। मेरी बात समझो अच्छी तरह से, लिख लो मैं क्या क्या बोल रहा हूं। अगर मुझे और भी अच्छा सपोर्ट मिलता है तो मैं आपको लाइट सेक्शन में सोर्स ऑफ क्वेश्चंस कहां से आ सकते हैं ये बताऊंगा। उसके बाद में आपको इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिज्म, ये जो सेक्शन है जिसमें 5 चैप्टर्स है आपके, कौन से, करंट, इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, उसके बाद में magnetism, magnetic effect of electric current and A M, E M I, E M I electromagnetic induction, इसके सवाल कहां से सोर्स ऑफ एरर आ सकते हैं उसके लिए हम लोग बात करेंगे। और सबसे मेन पास्ट ईयर की एमसीक्यूज करो, सभी बच्चे का यही कहना है, पास्ट ईयर है ना, पास्ट ईयर के एमसीक्यूज करने से ही, एमसीक्यूज करने से ही हमारा फायदा हुआ। जो टॉपर बच्चे जितने मुझे मिले उनका कहना है टॉप वाले बच्चे पास्ट ईयर एमसीक्यूज करो, और जो अदर स्टेट की जो सीईटी उसके जो सवाल टारगेट में दिए वो करो, उनका कहना यह है उससे बहुत बड़ा फायदा होता है। तो चलो बच्चों आप अपनी पढ़ाई करना, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो। मैं बहुत एक सोच रहा हूं, ये जो 2-3 दिन के जितने पेपर्स है सभी पेपर के जितने क्वेश्चंस बच्चे बोल रहे उसी के हिसाब से एक क्वेश्चन पेपर अरेंज करने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन सपोर्ट होना बहुत जरूरी है, वो सपोर्ट देने वाले आप है बच्चों। तो चलो thank you and best luck for your study.
Hello बच्चों, बहुत सारे बच्चों को फिजिक्स के लेक्चर नहीं मिलते, आपको ऊपर डालना पड़ेगा physics gyan mukesh nayak. जैसे ही physics gyan mukesh nayak डालने के बाद आपको ये मिलेगा physics gyan mukesh nayak चैनल, उसको पहले क्लिक करना है। जैसे क्लिक करने के बाद ये पेज मिलेगा आपको, होम पेज। होम पेज पे आने के बाद आपको इंट्रो मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पे फिजिक्स की पूरे नोट्स अवेलेबल है, और वो भी गिरीश डावरे सर, बहुत ही experience holder, chief moderator, moderator और एग्जामिनर रहे वाले सर है, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है। तो आप लोगों को नीचे आने के बाद physics class twelfth, eleventh and tenth के पूरे फिजिक्स के लेक्चर मिलने वाले हैं। जैसे कि पार्ट 1 के पूरे लेक्चर्स है इसमें, पार्ट 2 के इसमें लेक्चर्स है फिजिक्स क्लास 11 के, 10 के और इलेक्ट्रॉनिक्स के। नीचे आने के बाद आपको पार्ट 1 में rotational dynamics, mechanical properties of fluid मिलेगा, केटीजी एंड रेडिएशंस के लेक्चर्स मिलेंगे, पूरे ऑक्सीलेशन के मिलेंगे, सुपरपोजिशन में इंपॉर्टेंस फार्मूलेज मिलेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे इस पे। साथ में नीचे आने के बाद आपको पार्ट टू में current electricity, magnetic field due to the electric current, magnetic material मिलेगा, electromagnetic induction, AC circuit, dual nature of radiations मिलेगा और साथ में आपको structure of atom and nuclei and semiconductor, ऐसे चैप्टर्स यहाँ पे पूरे मिलने वाले हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि पूरा सिलेबस इस चैनल पे मिलेगा, नोट्स मिलेंगी, आपकी एग्जाम होने वाली है, पूरे unit wise mock test, full length test, MCQ test, सभी टेस्ट भी इस चैनल पे आपको मिलते रहेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब भी करना है।